जो लोग इस वीडियो को देखने के बाद में चैनल को सबस्क्रेब में करते हैं वो तीन दिन में गायब हो जाते हैं हेलो दोस्तों अरहोप आप सभी लोग ठीक होंगे तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक रियल इंसिडेंट पर बेस्ड मुवी जिसका नाम है इडन ये एक रियल इंसिडेंट पर बेस्ड मुवी है तो आप अगर चैनल पर नहीं है और चैनल को सब्स्राइब नहीं ती उसके हाथ पेर और मुह सब बंदा हुआ था वो भागने की कोशिश कर रही थी लेकिन वो किड्नाप करने वाल आदमी बस सिगरेट पी रहा था और फिर उस डिक्क के वापिस बंद कर देता है अब मुवी इस इंसिटेंट के एक दिन पहले आती है यह बात 1994 की है जहां प पास बार में जाने के लिए एक फेक काईडी कार्ड भी था क्योंकि जह अभी भी 18 साल की नहीं हुई थी जह के पिताओ को पता था कि वो सिगरेट पीती है लेकिन वो उसकी माम को नहीं बताते और यह उन दोनों के बीच एक स्वीट सा रिलेशन शो करता है फिर उसके पित करती है जो कि फायरफाइडर की ड्रेस पेने हुए था और वो उसके लिए ट्रिंग ओफर करता है जिसके बाद दोनों में बाच्चित होती है और यह भी दोनों को बात करने के लिए अकला छोड़ जाती है फिर अब यह लड़का जे को घर तक छोड़ने के लिए राइड इसने बात करने के लिए जाता है जो कि ये को बड़ा अजीब लगता है और उसमें वस लड़के की बहुत सारी यूनिफोर में जोकी नकली है और भागने की कोशिश करती है और जलदी ही वा आदमी उसे पकड़ लेता है और अचानक सब ब्लैंक हो जाता है सीन कट हो के एक पुलिस ओफिसर बॉब पर आता है जो कि किसी फाब में जा रहा था वहाँ पर दो ओफिसर पहली थे और उन्हें एक लड़की की डेड़ बॉर्ड मिली थी उस लड़की के पैर में एक ट्रेकर भी था और पुलिस इंवेस्टिकेशन आगे नहीं बढ़ पाए इसलिए बॉब वहाँ मोज़े दोनों को मार डालता है सीन फिर से जे पर आता है जो कि अब एक ट्रक में बेटी हुई थी और वहाँ पर और भी कई सारी लड़कीया थी उसे नहीं पता था कि उसके साथ क्या होने वाला है ट्रक एक जगा आकर उपता है जहां एक आदमी उसे खीच कर भार निकलता है वो अब एक ऑपरेशन थेटर में थी जहां पर एक बुड़ी नर्स आती है जो कि जे को एक इंजेशन लगाती है और जे बस डर के मारे चिल ला रही थी जे की जब नीद खुलती है तो वो एक छोटे से रूम में थी जहां पर और भी कई लड़किया बंक बेट पर थी फिर वहां कुछ अनाउंस्मेंट होता है और हम देखते हैं कि वहां एक दो नहीं बलके कई सारी लड़किया है जिनकी उमर छोटी से लेकर बड़ी तक है और उन्हें भी यहां पर किड्ने पर के लाए गया है उन्होंने बस नाम के कपड़ पेने थे और यहां पर बॉब आता है जो कि सभी को कुछ गिफ्ट देता है जे अभी भी अंदर थी वो बाहर नहीं आती और देखती है कि क्या चल रहा है बाब सभी को एक बिल्ले का बच्चा देता है जे अभी भी बाहर नहीं आती और बाब उसे कुछ दिन देता है इस महौन में ड़लने के लिए अब अगले दिन जे बाकी लड़कियों के साथ बातरूम में थी वो नहाने जाती है जिसके बाद एक नर्ज सभी लड़कियों को चेक कर रही थी और फिर उन्हें कुछ ड्रग दे जाता है सभी अपना लंच करती है और सभी लड़किया अपनी अपने केट से खेल रही थी क्योंकि उनके लाइफ में बस अब एक यही खुशी थी कुछ दिन बित्ते हैं और एक दिन वोग नाम का आदमी कुछ लड़कियों को सिलेक्ट करके कही ले जाता है और उनमें जे को भी सिलेक्ट किया जाता है उसे एक वेन में डालके एक अन्नोन प्लेस पर ले जाय जा रहा था उसे लेदर की ड्रज पेना कर उसे फिर एक प्लेस पर लाए गया था और केमरे के सामने बांद देते हैं जे के साथ जो भी हो रहा था वो उसके लिए बहुत गिनोना था और उसे जबर ज़ती ये करना पड़ रहा था उसे रिकॉर्ट किया जा रहा था और तो और उसे अपने क्लाइंट्स को सर्विस भी देना थी जो कि उसने कभी सोचा भी नहीं था और इसी रात को जे अपनी रूमेट प्रिंसिला के सामने फूट फूट करोने लगती है अब कुछ दिनों के बाद वाग उसे अकेले ही अपनी जौब के लिए लिजा रहा था और उसके कलाइंट ने जे को स्कूल गल के कपड़ों में बुलाया था उसके कलाइंट कराम जौन था वो शादी शुदा था और उसकी बच्ची भी जे की उमर की थी जे को जोन के पास अकेला छोड़के वाग बात्रूम में जाकर ड्रक्स ले रहा था तब ही उसे वहाँ पर चिलाने की आवज आती है वो देखता है कि जोन जमीन पर पढ़ा है और जे उसे चोट पहुचा कर भाग गई थी जे ने जोन के प्राविट पार्ट को काट लिया था और उसका मूँ पूरा कून से लाल हो रहा था उसके कपले पूरे खुले वे थे और वो भाग रही थी लेकिन वाग उसे पकड़ लेता है वो एक घर में गुज गई थी जांपर दो लेडी कौफी इंजोई कर रही थी और वो कहता है कि वो एक पुलिस ओफिसर है जो की ड्रग एडिक्ट जे को पकड़ने के लिए आया है वो उसे वापिस लाकर जे को पनिश्मिन दे जाती है जिसमें उसे बांद कर एक बर्फ से भर हुए टब में डाल देते हैं और पूरी रात के लिए उसे ऐसे चोड़ देते हैं फिर बॉब वोन को उसकी इस हरकत के लिए इंसल्ट करता है और एक तपड मार देता है अब हम देखते हैं कि एक साल बीता जाता है जे भी अपने परिवार को बूल कर अपनी इस नई जिंदगी को एकसेप्ट कर लेती है और अब उसका नाम जे से इडन हो गया था उसे लगातार इंग्जेक्शन दे जा रहे थे वहाँ पर उसकी प्रिंसिला बेस्ट फ्रेंड बन गई थी और हम देखते हैं कि यहाँ पर लाना नाम की एक खुबसुर लड़की थी जिसके हाथ में जे की रिंग थी जो कि उसके फादर ने उसे दी थी जे प्रिंसिला को बताती है कि वो अभी 19 साल की है और प्रिंसिला का कहना था कि वो कैसे यहाँ पर बच गई है क्योंकि इतनी कम उमर की लड़कियों को यहाँ से गयाप कर दिया जाता है फिर तब भी वहाँ से एक आदि में आता है और प्रिंसिला को गसीट कर ले जाता है शाम के समय देखते हैं कि जे यहन की एडन को फिर से अपने क्लाइंट्स को फिर से सिटिस्फाय करने के लिए बेजा जाता है लेकिन इस पार ये पार्टी बहुत बड़ी थी जे की ड्रेस बे लग थी और वो एक चाइनिज लड़की बन कर गई हुई थी और हम देखते हैं कि जे अब एक साल में इस काम को करने में परफेक्ट हो गए थी अब वापस लोगते समय इडन वैन में अपने हिल्स को तोड़के चुपा लेती है इडन जब रूम में आती है तो देखते है कि पिंसिला कहीं नहीं दिख रही थी शायद उसे भी मार कर फेक दिया गया होगा इडन रात को अपने चुपाई हुई सेंडल निकाल कर लाना पर अटेक करती है और उससे अपने डेट की दी हुई रिंग वापस ले लेती है वहाँ पर गाटस आते हैं और रूम छुडाते हैं फिर वन इडन को खीच कर दूसरे कमरे मिले जाता है और वो इडन से इंप्रेस हो गया था वो उसे पनिश्मेंट के रूप में इडन को अपने रिंग निकलने के लिए बोलता है और ठीक इडन को मजबूरी में ऐसा करना पड़ता है वोग को लग रहा था कि इडन अपनी एजसे ज़्यादा इस्टोंग है और इडन उसके सिंपती के लिए रोने लगती है और कहती है कि बाकी की लड़किया वोग के पीट पीछे उसे कुछ भी बोलती है कि वो बस यहाँ कर एक नोकर है इडन उसे फसाना चाह रही थी लेकिन वो नहीं फसता अब कुछ दिनों के बाद इडन को बाकी लड़कों के साथ एक पार्टी में ले जाए जाता है जहां पर उन्हें सर्विस देना थी पार्टी खतम होने के बाद वोन होस्टर से पेमेंट मांगता है और वो होस्ट उसे कुछ पेसे काटने को कहता है दोनों में कहा सुनी होती है और वोग अपनी गन से उसे डरा कर बाकी का पेमेंट ले लेता है राद के समय इडन टौिलेट जाती है जहां से वो अपनी रिंग को निकलती है जो की वॉक के कहने पर उसने निगल लिती जिसका दोकर वो वापस पहन लेती है क्योंकि इसी से उसे अपनी पुरानी लाइफ और पेरेंट के बारे में पता था दिरे दिरे एडन के लिए सब कुछ बदल रहा था वॉक उसे क्लाइट के पास न बेच कर खुद अपने घर ले जाता था जहांपर वो उससे सफय करवाता है उससे वॉन के बच्पन की फोटो मिलती है और साथ में वो आदमी भी था जिसने इडन यानि की जेंग को फसाया था जहांपर सभी गल्स को रखा गया था वो एक बड़ा सा वेराऊस था और वहाँ पर उनसे प्रोस्टूशन का काम करवाया जाता था लाना को कस्टमर के कॉल्स अटेंड करनी की जौब मिली थी लेकिन वॉग अब इडन को वो काम दे देता है जिससे की लाना गुसा होती है और सब समझ रहते हैं कि वॉग इडन के करीब आ रहा है इडन अपना काम बहुत अच्छे से करती है ताकि वो उसका विश्वास दीद सके और इदर हम देखते हैं कि बब एक सेमिनार में है और वो हीमन ट्रेफिकिंग और ड्रक के ओपर इस पिच दे रहा है जिसके बाद में एक आफिसर उसे मिलता है जो कि हीमन ट्रेफिकिंग पर ही काम कर रहा था वो बॉब से उस केस के बारे में पूछता है जब तो पुलिस आफिसर को मार दिया गयता है जो कि असल में बॉब नहीं किया था और वहाँ पर मिली उस लड़की के पेर में ट्रेकर था जिससे की असली गुनादार तक पोचा जा सकता था और ये सब सुनने के बाद में बॉब को समझ आ गया था कि अब उसके लिए मुश्किल और बढ़ने वाली है यहाँ पर वाग इडन को अपने साथ कहीं ले जाता है जहाँ पर बॉब उसका इंतजार कर रहा था वाग की वेन में से दो लाशे भी थी जिने वो ठिकाने लगाने के लिए लाया था और इनमें से एक लाने की लाश थी वो उसे बीच लेक में लाकर पानी में डाल देते हैं और एक बार फिर बॉब वॉब की इंसल्ट करता है जिससे गुस्से में आकर वॉब बॉब को पीछे से अटेक करता है और माड डलता है और बॉब की भी डेट बडी को तिकाने लगा देता है अब कुछी दिन के बाद वाग एडन को एक अंजान गर ले जाता है जाके लोगों को पता था कि उन्होंने बॉप के साथ क्या किया है एडन को अब वाश्रूम जाना था और वो अंदर जाकर दिखती है कि उस घर में एक छोटा सो अपरेशन थेटर था एडन को वहाँ पर एक रूम का दर्वाज भी खुला हुआ दिखता है जिसके अंदर प्रिंसिला थी और वो अपरेशन थी प्रिंसिला को महाँ पर कुछ महीनों पहले लाया गया था लेकिन एडन को नहीं पता चल रहा था कि प्रिंसिला को यह से यहाँ पर क्यों रखा गया है जब प्रिंसिला चिलाने की गोशिश करती है तो एडन उसे चुप रहने का कहकर बार चली जाती है जहाँ पर सभी न्यूस देख रहे थे जिसमें बॉब की बनने की खबर थी लोटते समय एडन ड्राइव कर रही थी और वोग उससे पूछता है कि क्या उसने घर में कुछ देखा और वो उसे बस उस ओपरेशन थेटर के बारे में ही बताती है वोग को फिर भी कुछ अजिब लग रहा था वो उसे कार रोकने को कहता है और फिर वेन से एक लड़की को निकाल कर इडन को उसे मारने को कहता है और ऐसा नहीं करने पर उसे खुद को मारना होगा इडन के पास कोई और रास्ता नहीं था और इसलिए वो ट्रिगर दबा दिती है लेकिन असल में उस गन में बुलेट सी नहीं थी वोग बस इडन के भरोसे के जाच कर रहा था बॉब को मारने के बाद में सब कुछ बदल गया था उस वेर हाउस का ध्यान अब वोग रखता था और वो अपने गार्ट्स को पनिश्मेंट दे देता था वोग उस वेर हाउस को कहीं ओर शिफ्ट कर रहा था क्योंकि पुलिस अब उन तक पहुच सकती थी इधर इडन नर्स के पास जाती है जो कि उसे एक स्टोरेज हाउस पर ले जाती है जहाँ पर लड़कियों के पुराने सामान थे फिर सभी गर्स को ट्रक में भर के कहीं ले जाय जा रहा था लेकिन इस ट्रक में इडन नहीं थी वॉग केहता है कि इडन बहुत लगी है क्योंकि वो उन लड़कियों के साथ नहीं जा रही है बलकि वो वॉग के साथ है वॉग ट्रक से यह सिलिबट करना चाहता था लेकिन पहले वो बातुम जाता है और यही मुक्ता था इडन का कुछ कर देने का वोग जब बातरूम में था तो इडन कीचन से कीड़े मारने का स्प्रे लाकर उसे वोग के ड्रग वाले पाइप में स्प्रे कर देती है और उसे पीने के बाद वें वोग बहुश हो गया था फिर एडन अपने पेर कर ट्रेकर काटती है और वॉक का केश लेकर वहाँ से कुछ इंजेक्शन को ले लेती है और वॉक की गाड़ी लेकर वहाँ से भाग जाती है लेकिन वो अपने घर नहीं जाती है वो पहले उस घर जाती है जहाँ पर प्रेगनेट प्रिंसिला को कैद कि जाती है और दोनों कार से जा रहे थे फिर एडन रास्ते में कार को रुक ती है और पब्लिक फून से अपने घर पर कॉल करती है। इडन के पेरेंट्स उसकी आवाज सुनके उसे पैचान जाते हैं जो कि उसका नजाने कबसे इंतसर कर रहे थे। फिर वो उसके असली नाम जेसों से पुकारते हैं और एडन बस रोय जा रही थी क्योंकि उसे किसी के मुझ से अपना असली नाम सुने बहुत टाइम हो गया था और यहीं पर यह मूवी एंड हो जाती है। दोस्तो असल में यह मूवी चौंग की लाइफ पर बेस डे जो की असली जे है किम साउथ कोरिया में पैदा हुई थी और उससे युएसे से किडिनेप कर लिया गया था। चौंग कीम आज एक एक एक्टिविस्ट है और युमन ट्रैफिकिंग के अगेंस्ट काम करती है। दो कि मैं फिर आउँगा एक और वीडियो को लेकर।